करनाल के नर्सी विलेज में बुजूर्ग रिटायर टीचर का शव और उसके आफपास फैले खून से संसनी फैल बे सूचना मिलते ही पुलिस ने मोके पर पहुँचकर मामले की चांश शुरू की इस दोरान पुलिस ने जब पास में लगे हुई सिसी टीवी कैमरे को खंगाला तो मामला कुछ और निकला दरसल 75 वर्षी बुजूर्ग जै भगवान शर्मा सड़े 3 बजे कमरे के बाहर आते हैं उन्हें उल्टी होती है और वहीं चकर खाकर गिर जाते हैं फिलाल पुलिस ने शब कबजे में लेकर मामले की जान शुरू कर दी है पोस्ट मार्टम के लिए शब को कलपना चावला मेडिकल हॉस्पिरल भिजवा दिया गया है मैं सचो साब यहां पहुंग पहुंच है मैं भी आया हूँ तो एफसल टीम भी मेरी आ रही है फर्स्ट इंस्टांस पे देखके जो हमने बाकी फिजिकल एबिटेंस चेक ही हैं और सीसेटी की फोटेज भी चेक हैं उसमें लगबग साढ़े तीन बज़े के करीब बज़ु इसे लग रहे हैं तो इनको फर्स्ट इंस्टांस पे देखने में सामने रहे हैं कि कोई ब्लड वॉमिटिंग टाइप हुई है और कोई मेडिकल कंडिशन की वज़े से और उसी की वज़े से फिर यह अपना यहां कॉलाप्स हुए हैं गिरे हैं वो सारा सीसे टीवी में इसको पॉस्ट माटम तराएंगे उसमें एक्ष्ट पॉस अधर के अंदर कमरे में भी ब्लीडिंग थी अंदर से आये हैं बाहर यह जी कमरे में जो ब्लीडिंग है वो ब्लड ड्रॉप्स हैं और ऐसे लग रहा है जैसे कोई अपना मेडिकल कंडिशन की वज़े से और कोई इनके साथ सस्पेक्ट नहीं आ रहा है और घर के अंदर से ही आये हैं जो अभी तक अमने CCT दी देखी है उसमें कोई थर्ड पर्सन भी नहीं आ रहा है तो प्राइम आफिसा यही लग रहा है कि कोई मेडिकल एल्मेंट की वज़े से या कुछ इंजेशन की वज़े से इनक इस सब्सक्राइब करें है है आजय वाल ऑड़के लिए बाल इकन को कुछ धाने को खरी हमारी मेंट लगा इसे इसे रोगने के लिए बल इकन को क्लिक हर हमारी चैनल को सिर्व लाइड या ठोर्ण निलिए रंशे के कडैरे या थाल वाल है वाल मेंटिकल अधिछ और